तुम अब इस स्क्रीन पर देख सकते हो मेरी inventory में complete art modification material पढ़े हुए है एक mythic emblem पढ़ा हुआ है, दो mini material अवेलेबल है और 10 mythic emblem के fragment मौझूद है ये सारे के सारे मैंने AG currency से निकाले थे और तुमें भी इस trick का use जरूर करना चाहिए तर आज के इस वीडियो में तुमें next classic crate की leaks पताने वाला हो कि next classic crate में क्या देखने के लिए मिलने वाला है और क्या premium crate जो आज से पाच दिन बाद आने वाला है उसमें हमें upgradable girl skin नहीं देखने मिलेंगी और next pending event कौन सा होने वाला है टोटल चीज़े हम इसी वीडियो में आज discuss करेंगी और जो 3.0 के update में नहीं अल्टिमेट सेट आने वाला है कि भी कुछ leaks पता चली है तो वो भी तुमें आज इस वीडियो में बताऊँगा अगर तुम इन सारे topics में interested हो तो welcome to my channel otherwise तुम इस वीडियो को skip कर सकते हो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले make sure करना अगर तुमने चैनल को अभी तक subscribe नहीं गया है तो चैनल को subscribe कर लेना और bell icon पे click कर देना सबसे पहले हम बात कर लेते हैं classic crate की जो आज से 23 दिन बाद हमें BGMI में देखने के लिए मिलेगा अभी जो classic crate BGMI में चल रहा है उसमें कोई भी upgradable gun skin नहीं मौझूद है तो जो next classic crate आने वाला है क्या तुमें उसमें upgradable gun skin देखने के लिए मिल सकती है तो चलो तुमें उस classic crate की complete leaks पता देता हो अभी तुम screen पे देख सकते हो ये next classic crate है जो BGMI में आने वाला है and still यहाँ पे अभी भी कोई upgradable gun skin नहीं है BGMI ने अभी भी कोई upgradable gun skin नहीं दिया है ये vector का एक gun skin देखने के लिए मिलने वाला है और कुछ sets देखने के लिए मिलेंगे and एक backpack देखने के लिए मिलेंगा जो set तुम्हें देखने के लिए मिलने वाले है अभी तुम उन्हें screen पे देख सकते हो सबसे पहला set जो हमें मिलेंगा वो है cyber icon set इस set के glasses भी है कुछ इस तरीके से नज़र आता है ये set then तुम्हें एक vector का skin मिलने वाला है जो एक cyber icon skin है और ये कोई upgradable gun skin नहीं है एक backpack भी आने वाला है जिसका नाम है spy की carry backpack और बाकी की reverds अभी तुम screen पे देख सकते हो यही सारे reverds आने वाले है और इसके साथ में पुराना set भी वापस आने वाला है जिसे अभी तुम screen पे देख सकते हो इसका नाम है disco champ set BGMI ने अब इसे classic में डाल दिया है और इसकी comparison में अगर हम pubg Korea की बात कर ले तो pubg Korea में अभी जो crate चल रहा है उस रिद में vector का एक upgradable gun skin देखने की नहीं मिलेगा जिस gun skin का नाम है cute buddy और अभी तुम इसे screen पे देख सकते हो ये एक upgradable gun skin है और BGMI ने हमें ये पकड़ा दिया है बहुत ज्यादा बकवास लगा मुझे ये classic crate मैं तो तुम्हें भी यही suggest वर हुआ बिल्गुल भी तुमारे classic crate इस next crate पे waste मत कर रहा है next time बात कर लेते हैं कि next premium crate कौन सा होने वाला है जो BGMI में आएंगा next premium crate जो BGMI में आने वाला है उसकी leaks निकली है लेकिन उसके reverse शो नहीं हो पा रहे है अब तुम screen पे देख सकते हो यहाँ पे कोई reverse शो नहीं कर रहा है लेकिन मुझे एक leaks से ये पता चला है कि maybe premium crate में कोई upgradable gun skin नहीं आएंगा ये चीज़ confirm नहीं है leaks है अब देखो आज से 6 दिन बाद new premium crate BGMI में आने वाला है तो हमें ये चीज़ बिल्कुल confirm हो जाएंगी कि क्या देखने के लिए मिलेंगा क्या कोई upgradable gun skin होने वाली है या फिर premium crate में भी हमारे साथ में धोका होने वाला है ये चीज़ तो आज से 6 दिन बाद ही पता चलेंगी मैं दोका इसलिए कह रहा हूँ कि अभी तुम स्क्रीन पे देख सकते हो ये PUBG Mobile का premium crate है जो currently PUBG Mobile में चल रहा है और यहाँ पे तुम्हें मीनी का ये upgradable gun skin देखने के लिए मिलेंगा जो मुझे बहुत ज्यादा शांदार upgradable gun skin लगा और अभी तो तुम मीनी को auto पे भी जला सकते हो ये upgradable gun skin totally worth it था और मैंने इसके लिए बहुत सारे premium crate बचा के रखे थे लेकिन देखो अब 6 दिन बाद हमें क्या मिलता है I hope crafter कोई upgradable gun skins premium crate में डाल दे Hope for the best अब हम बात कर लेते हैं जो spending event BGMI में आने वाला है वो कौन सा होगा तुम सब ये बात अच्छे तरीके से जानते हो कि next supercar जो BGMI में आने वाली है वो है BGMI X Pagani ये PUBG Mobile का एक official collab था प Pagani के साथ में लेकिन crafter ने इसे उठा के अब BGMI में डाल दिया है जिसमें बहुती शांदार कार्स तुमें देखने के लिए मिल जाएंगी और ये ही event अब BGMI में बहुत जल्द आने वाला है तो जैसे कि तुम सब बहुत अच्छे तरीके से जानते होंगे कि जब भी कोई supercar का event आता है तो उसके साथ में ये lucky voucher भी तुमें देखने के लिए मिलते है तो इसी तरीके से जो PUBG Korea and PUBG Mobile में event चल रहा है उन events के according मैं तुमें ये चीज़ बता रहा हूँ कि अभी तुम स्क्रीन पे देख सकते हो कि PUBG Mobile and PUBG Korea में ये वाला spending event चल रहा है और maybe possible है कि तुमें पगानी की create या फिर पगानी की spin के साथ में ये ही वाला UC consumption या फिर UC spending event देखने मिल सकता है इस चीज़ के बहुत ज़्यादा solid chances है कि यही तुमें देखने के लिए मिले क्या event वो होने वाला है अभी तुम उसे screen पे देख सकते हो तो जैसे कि तुम देख सकते हो अगर तुम 600 UC spend करते हो तो उस पे तुमें 15 lucky voucher यहां से मिल जाएंगे अगर तुम 1200 UC spend करते हो तो तुमें 30 voucher यहां से मिल जाएंगे और अगर तुम 3000 UC spend करते हो तो 70 voucher तुमें यहां से मिल जाएंगे 6000 UC को spend करने पे तुम्हें यहां से 112 lucky voucher मिलेंगे अगर तुम 10,000 UC spend करते हो तो तुम्हें पूरे 190 lucky voucher यहां से मिल जाएंगे अब जितने voucher तुम्हें मिलने वाले हैं 10,000 UC को spend करने पे उसका total होता है 417 lucky voucher और अगर तुम 1500 lucky voucher collect कर लेते हो तो फिर तुम एक पगानी का skin निकाल सकते हो अब यह 417 voucher लेने का सबसे आसान तरीका यह है कि अगर तुमने अभी तक RP activity pack buy नहीं किया है तो RP activity pack buy करके 417 lucky voucher तुम निकाल सकते हो एक चींज यहां पर यह भी हो सकता है कि तुम्हें यह सारे के सारे lucky voucher उसी वक्त मिलेंगे जब तुम पगानी के spin पे 10,000 uses पैल करोंगे यह भी chances है कि BGMI वाले कुछ इस तरीके से event ला सकते हैं अभी क्या आने वाला है वो तो इस update के आने के बाद ही पता चलेगा बाकि यह जो lucky voucher तुमें मिलेंगे अभी हम बात कर लेते हैं कि BGMI में तुम AG currency कैसे ले सकते हो वो भी बहुत सारी सबसे पहले तो simply तुम जब यहां missions पे click करोंगे तो बहुत सारे daily missions तुम्हें यहां देखने के लिए मिल जाएगे अगर तुम इन सारे ही daily missions को complete करते हो तो दिन के 25 AG currency तुम्हें यहां से मिल जाएगे सबसे पहला तरीका तो यह है जहां से तुम AG currency ले सकते हो next option जो तुमारे पास में AG currency को लेने का है तो तुम्हें इन missions को complete करने पे AG currency यहां से मिलती रहेंगी लगबग 170 AG currency तुम यहां से निकाल सकते हो next तुम्हें free में AG currency कहां से मिलेंगी तो अगर तुम royal pass पे जाओंगे जो यहां पे free वाला section है अगर तुम इसमें रेख लोगे तो जो total AG currency तुम्हें यहां से मिलने वाली है इस free वाले section से वो लगबग 2000 होगी और अगर इसी के साथ में तुमारे पास में royal pass भी है तो वो दोनों का collection तुमारे पास में 4-5,000 AG currency यहां से collect हो जाएंगे तो तुम इन जगए से भी AG currency निकाल सकते हो next जो AG currency का option तुमारे पास में मौजूद है वो है यह season tokens जो तुम्हें तुम्हारी inventory में 101% मिल जाएंगे तुम्हें simply इस season token पे click करना है and click करने के बाद में use की button पे click करना है जैसे ही तुम use button पे click करोंगे तो तुमारे सामने कुछ इस तरीकी के interface open हो जाएगा तुम इस interface से 1500 AG currency निकाल सकते हो लेकिन ये 1500 AG currency तुम्हें season में एक ही बार मिलती है तो 1500 AG currency तुम्हें यहां से मिल जाएंगी जो बहुत ज़्यादा सही option है और सबसे आख्रे trick जो AG currency को निकाल लेगी है वो मैं तुम्हें बताता हूँ जिससे सबसे ज्यादा मेरा फायदा गुआ है लगभग मैंने इस trick का use करके 3000 AG currency निकाली है इन सबकी help से मैंने ये total art complete material यहां से निकाले है तो ये जो recall token है अगर तुम इसे use करते हो तो तुम्हें देखने के लिए मिल जाएगा कि एक token से तुम 20 AG currency निकाल सकते हो और यहां पे तुम्हें एक bar देखने के लिए मिल जाएगा जहां पे तुम्हें अपने किसी भी friend को invite करते हो और वो तुम्हारे invite link से bgmi वापस से खेलना शुरू कर देता है तो तुम्हें bgmi के तरफ से 30 token मिलेंगे अगर तुम उस friend के साथ में match खेलते हो तो हर match केलने पे तुम्हें 20 recall token यहां से मिल जाएगे एक और option है अगर तुम्हारे friend list में कोई भी bronze वाला बंदा है जिसका tear bronze है अगर तुम उसके साथ में game केलते हो तो हर game खेलने पे तुम्हें 25 recall token यहां से मिल जाएगे और मैं तुम्हें seriously बता रहा हूँ कि सबसे ज्यादा जो मैंने AG करन से निगाली है तो वो इसी event से निकाली है और तुम भी इस event का ज़रूर फायदा उठाना क्योंकि यह event बहुत ही जल्दी close हो जाने वाला है तुम अभी screen पे देख सकते हो यह image लीक हुई है जिसमें purple neon type का यह ultimate set लग रहा है जो 3.0 की update में हमें देखने के लिए मिलने वाला है और इसी के साथ में एक M416 का upgradable gun skin भी आया है जिसे अभी तुम स्क्रीन पे देख सकते हो यह इस gun का advance form है तुम इसे final form तक upgrade करोंगे तो उसके बाद यह gun skin कुछ इस तरीकी से नजर आती है और स्क्रीन पे अभी तुम इसका loot rate भी देख सकते हो तो यही था जो तुम्हें आज की इस वीडियो में बताना था I hope तुम्हें ये वीडियो informative लगा हो और मेरा काम काम का लगा हो अगर तुम्हें ये वीडियो informative लगा हो तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना चैनल को सब्स्राइब कर देना और बेल आइकन पर क्लिक कर देना मैं मिलता हूँ तुम से फिर किसी और वीडियो में तब तक के लिए बाई